जिंदगी जीने का जुनून ajmer के जेएलएन अस्पताल में देखने को मिला, जहां मौत को छूकर 53 वर्षीय महिला फिर से 130 दिन बाद स्वस्थ होकर घर लौट गई। 90% लंग्स कोविड-19 महामारी के चलते खराब हो गए थे, लेकिन महिला की हिम्मत और डॉक्टर नर्सिंग कर्मियों की देखरेख और पॉजिटिव सोच से यह संभव हो पाया। इस तरह का पहला मामला Rajasthan में है जो इतने लंबे समय तक अस्पताल में भर्ती रहने के बाद खुशी से अपने घर लौटी। ajmer के धोलावाटा क्षेत्र में रहने वाले महेंद्र सिंह की 53 वर्षीय पत्नी लाजवंती को 24 अप्रैल को महामारी से ग्रसित होना पड़ा। मामला बिगड़ने के बाद 6 मई को परिजनों ने लाजवंती को संभाग के सबसे बड़े जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय में भर्ती कराया, जहां उनकी स्थिति महामारी की विकराल होते रूप को देखते हुए बिगड़ती गई। मामला इतना बिगड़ा कि कुछ दिनों बाद बायोपैप पर और अन्य मशीनों पर लाजवंती को रखा गया और 90% लंग्स खराब हो गए। लेकिन हिम्मत रखने वाली लाजवंती का सहारा डॉक्टरों की टीम बनी और लंबे इलाज के बाद वह सकुशल होकर 130 दिन बाद घर लौट गई, जिसे लेकर सभी ने खुशी जाहिर की। कहते हैं जिसके साथ भगवान होता है उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लाजवंती देवी भले ही 130 दिन तक अस्पताल में भर्ती रही हो, इस दौरान काफी परेशानियां भी झेलनी पड़ी हो, लेकिन धरती के भगवान कहे जाने वाले डॉक्टर और नर्सिंग कर्मी उनका निरंतर देखभाल करते रहे। पल पल की रिपोर्टिंग लेने के बाद उनकी हिम्मत की दाद भी दी गई। डॉक्टरों का कहना है कि लाजवंती देवी ने अपनी हिम्मत नहीं हारी, जिसके चलते वह इतने लंबे समय बाद भी स्वस्थ रही। इस तरह का यह Rajasthan में पहला मामला होगा जब इतने लंबे समय तक कोविड-19 महामारी का मरीज अस्पताल में भर्ती रहा हो और वह स्वस्थ होकर घर लौटा हो। वहीं डॉक्टर ने सभी को महामारी से बचाव की अपील की और will power मजबूत रखने का संदेश भी दिया। उन्होंने कहा कि डॉक्टरों की टीम इलाज में मदद कर सकती है, लेकिन मरीज को खुद पर भरोसा रखना चाहिए।
पेशेंट का नाम लाजवंती था, 53 ईयर ओल्ड थी, धोलावाड़ा ajmer की रहने वाली थी। ये कोविड पॉजिटिव होने के बाद में 6/5 को 2021 को अपने जेएलएन में एडमिट हुई। एडमिट होने के बाद में प्रोग्रेसिव कोविड था तो सिटी स्कोर 15 पे आई, उसके बाद बढ़ता हुआ सिटी स्कोर 23 हुआ इनका। उसके बाद में इन्हें वेंटिलेशन पे शिफ्ट किया गया। वेंटिलेशन पे लगभग 75 डेज़ तक वेंटिलेशन पे रही। उसके बाद में धीरे धीरे टेपर किया गया। टेपर करने के बाद में ये NRBM पे आई, NRBM से नेजल प्रोन्स पे आई। इस ड्यूरेशन में इनके काफ़ी इवेंट्स हुए, अप डाउन चलते रहे, कभी कुछ चेंज होता रहे, लेकिन हमारे डॉक्टर्स की टीम जो भी हमारे यूनिट्स के थे, हमारे HOD sir हैं और जो नर्सिंग स्टाफ है, उनके अथक प्रयास से धीरे धीरे रिकवर होते गई। रिकवर होने के बाद खुद का will power भी इनका बहुत स्ट्रॉन्ग था। सभी डॉक्टर्स ने इनको पॉजिटिव मोटिवेट किया, नर्सिंग स्टाफ का अच्छा सपोर्ट था, उसकी वजह से ये आज 130 दिन बाद में, जो कि Rajasthan में शायद लॉन्गेस्ट टाइम रहेगा होगा, जो सेकेंड वेव कोविड की पेशेंट जो डिस्चार्ज होकर गई हो, वो अपने जेएलएन से आज यहाँ से डिस्चार्ज होकर गई है।
क्या अपील करेंगे और पेशेंट से कि इस तरीके से will power देकर?
सभी पेशेंट से अपील यही रहेगी मेरी, पहली बात तो कोविड किसी को हो ही ना, होने के लिए बचाव करने हैं, सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, मास्क पहनना है और अपने हैंड सैनिटाइज करना है डेली। इसके अलावा जो रखनी है प्रिकॉशन, will power अपनी स्ट्रॉन्ग रखनी है। विदाउट will power medicine से या हमारे अथक प्रयास से वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाता है। खुद की will power strong रहेगी तो डेफिनेटली कोविड से पेशेंट जीत के निकले।
आपका परिचय।
Doctor Narendra Kumar Prajapat, resident medicine unit 4।
130 दिनों तक घर से दूर अस्पताल में रही 53 वर्षीय महिला स्वस्थ होकर अपने घर लौटी तो उन्हें डॉक्टरों की टीम से विदाई भी दी गई। साथ ही परिजनों ने भी अस्पताल प्रशासन व नर्सिंग कर्मियों का धन्यवाद अदा किया।
ये हमारे यहाँ एक पेशेंट एडमिट हुआ था लाजवंती करके, इनकी उम्र 53 इयर्स थी। ये ajmer धोलाबाटा ajmer की रहने वाली हैं और जब ये अपने यहाँ एडमिट हुई थी तब इनके 24 तारीख को ये कोविड पॉजिटिव आई थी, 24 अप्रैल को। बट ये घर पे रही काफ़ी टाइम तक। उसके बाद 6 मई को जब इनके स्वास्थ्य में गिरावट आने लगी तब ये हमारे अस्पताल में भर्ती हुई 6 मई को। उसके बाद में जब इनको एडमिट करा गया था, जब इनका सिटी स्कोर 15 था 25 में से, मतलब कि मोर देन 50% लंग्स इनके ख़राब थे। इसके बाद 28 तारीख के आसपास जब सेहत में गिरावट होने लगी तो इनको बाईपैप पे लिया गया। हमारे यहाँ मैकेनिकल वेंटिलेशन बाईपैप है, वहाँ रखने पर जब इनका सिटी स्कैन वापस कराया गया तो इसका स्कोर आया था 23 आउट ऑफ 25, मतलब मोर देन 90% फेफड़े इनके ख़राब हो चुके। बट यहाँ पे इनकी हिम्मत की वजह से और इनके will power की खुद की और हम सबके सहयोग से डॉक्टर, नर्सिंग स्टाफ, हमारे प्रोफेसर्स, हमारे unit head doctor Rajesh Jain sir ji और हमारे सारे teachers doctor SD Meena sir ji, doctor Pinky Tak ma'am ji, इन सब के हेल्प की वजह से लास्ट में ये 75 दिन बाईपैप पर रहने के बाद में इनको ऑक्सीजन पर लाया गया और धीरे धीरे ऑक्सीजन से इनका वैल्यू कम करते करते इनको लास्ट में आज जब ये बिल्कुल ठीक हो गई है तो 2 लीटर ऑक्सीजन पे कंसंट्रेशन पे छोड़ के आज इनको घर पे भेज के डिस्चार्ज किया है अपन ने।
लगभग कितने दिन यहाँ पर रही हैं?
ये लगभग यहाँ पूरे 130 दिन रही है कोविड के अंदर।
आज छुट्टी दे दी उनको?
आज ये डिस्चार्ज हो गई है हमारे यहाँ से, अब ये यहाँ घर पर रेस्ट करेगी।
आपका परिचय।
Doctor Sagar Sharma, JR medicine unit 4।
खबर की हो सत्यता हो या खबर की अनकही दास्तां, होगी सच्चाई की वापसी। SKV news, सच्चाई की वापसी।